नमस्कार, आप देख रहे हैं udaipur news, आपके साथ मैं हूं कृतिका। खबरों में जाने से पहले नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। नकली घी का गोदाम सीज, डेढ़ सौ किलो घी जब्त, देर रात मचा हड़कंप। भारत विरोधी नारे लगाने वाले कश्मीरी छात्रा के खिलाफ पुलिस कार्रवाई शुरू। कार्रवाई को लेकर छात्रों और गेस्ट फैकल्टी ने किया कॉलेज बंद। और अब खबरें विस्तार से। सबसे पहले बात करते हैं नकली घी जब्त होने की। नवरात्रि और दीपावली से पहले खाद्य विभाग और पुलिस सक्रिय हो गई है। उसी के साथ शहर के भोपालवाड़ी इलाके में पुलिस ने एक दूध डेयरी के नकली घी के गोदाम को सीज किया। कार्रवाई के दौरान पुलिस ने डेढ़ सौ किलो से अधिक घी जब्त किया। अचानक हुई कार्रवाई से व्यापारी सकते में आ गए। पुलिस ने बताया कि रात ग्यारह बजे मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने भोपालवाड़ी स्थित झामेश्वर दूध डेयरी के गोदाम पर छापा मारते हुए कार्रवाई की। इसमें डेयरी से डेढ़ सौ किलो घी जब्त किया गया। बीस बीस किलो के ड्रम और तेरह स्टील के भगोनों में घी भरा हुआ था। पुलिस ने घी जब्त कर गोदाम को सीज कर दिया। वहीं डेयरी मालिक दौलतराम पुत्र दला डांगी के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। इस दौरान डिप्टी गोपाल सिंह, थानाधिकारी गोपीचंद मय जाब्ते के साथ मौके पर पहुंचे। गोदाम में खाद्य विभाग की कार्रवाई करीब एक घंटे तक चली। इस दौरान विभागीय अधिकारियों ने सभी ड्रम से घी के अलग अलग सैंपल लिए। खाद्य विभाग के अधिकारी अब इन सैंपल्स को जांच के लिए भेजेंगे और घी में मिलावट या नकली पाए जाने पर गोदाम मालिक पर कार्रवाई की जाएगी।
इसके अंदर है क्या?
खाली होगा, खाली होगा।
ये भी है। नहीं बड़ा
ले लो ले लो सब ले लो। टंकी
ये भी ले, ये टंकी ले,
हाँ
इन टंकियों में क्या
इनमें घी है क्या? हाँ हाँ घी है,
ये भरे हुए हैं। दौलत जी, ये कितना का डिब्बा है आपके? ये करनी
पंद्रह किलो होगा।
होगा नहीं भरा हुआ
ये वापस गर्म करना।
ना, वो तो खाली है। चपड़ी कल पूरा ना ना ऐसा कुछ नहीं है। साइड में लगा दूं।
कल रात दिनांक अट्ठाईस को रात्रि करीब पौने ग्यारह बजे थाना धान मंडी से सूचना मिली मुझे दूरभाष पर कि यहाँ भोपालपाड़ी में कोई घी में संदेह पाया गया, जिसके तहत मैं यहाँ उपस्थित हुआ। रात को श्रीमान डिप्टी साहब और सी आई साहब की प्रेजेंस में जो भी यहाँ घी रखा था, गर्म किया था, उसको एक कमरे में रख कर के सीज किया गया और अभी थाने की तहरीर की पालना में जो घी रखा है उसमें से सैंपल लिए जा रहे हैं और सैंपल लेकर के प्रयोगशाला में भेजे जाएंगे। जो रिपोर्ट आएगी उसके अनुरूप कार्रवाई की जाएगी। देखिए, रोज़ नियमित नमूनीकरण की कार्रवाई चल रही है और अभी भी हाल ही में राज्य सरकार द्वारा मसालों और फूड न्यूट्रिएंट्स का अभियान चला है, जिसके तहत कार्रवाई की गई है। त्योहारी सीजन पे वापस स्पेशल भी ड्राइव चलेगा और उससे पहले हम रूटीन में भी सैंपल की क्रिया कर रहे हैं और नियमित नमूनीकरण किया जा रहा है।
लेबोरेटरी की क्या स्थिति है अपने यहाँ पे?
लेबोरेटरी यहाँ कार्यरत है, संभाग स्तर की लेबोरेटरी कार्यरत है जो चिकित्सालय परिसर में है और एक्ट में प्रोविजन है चौदह दिन के अंदर उनको रिपोर्ट देने का।
उदयपुर के टेक्नो इंडिया इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट में कश्मीरी छात्र द्वारा देशवासियों की भावना के साथ खिलवाड़ करने के मामले में पुलिस ने अपनी जांच शुरू कर दी है। हिरणमगरी थाना पुलिस ने कश्मीरी छात्र मुदासिर राशिद और ए बी वी पी के कार्यकर्ताओं के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच शुरू की है। कश्मीरी छात्र मुदासिर राशिद के खिलाफ पुलिस ने राष्ट्रद्रोह के तहत धारा एक सौ चौबीस ए और I T act में मामला दर्ज कर अपनी जांच शुरू कर दी है। इसके साथ ही ए बी वी पी के कार्यकर्ताओं के खिलाफ पुलिस ने हंगामा करने और तोड़फोड़ करने का मामला दर्ज किया है। पुलिस मुदासिर राशिद के खिलाफ I T team से जांच करवाकर सबूत जमा करने की तैयारी कर रही है। वहीं I T team द्वारा मुदासिर के खिलाफ पुष्टि होने के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी।
ये कहाँ जा रहे हैं? चलेंगे अपन भी।
उदयपुर के कॉमर्स कॉलेज में जन्मदिन मनाने के नाम पर हुआ विवाद लगातार बढ़ता ही जा रहा है। इसी कड़ी में प्रोफेसर विजय श्रीमाली के समर्थन में गुरुवार को कॉमर्स कॉलेज की गेस्ट फैकल्टी संभागीय आयुक्त कार्यालय पहुंची। गेस्ट फैकल्टी से जुड़े स्कॉलर्स ने ज्ञापन सौंपकर छात्र रौनक पुरोहित पर कार्रवाई की मांग की। इसके साथ ही यह चेतावनी भी दी गई है कि यदि रौनक पुरोहित पर कार्रवाई नहीं होगी तो कॉमर्स कॉलेज में कक्षाओं का संचालन नहीं होगा। आपको बता दें कि मंगलवार को कॉमर्स कॉलेज में छात्र रौनक पुरोहित अपना जन्मदिन मना रहा था। उसी दौरान प्रोफेसर विजय श्रीमाली ने थप्पड़ जड़ दिया था। उसके बाद छात्रों के दो अलग अलग गुटों ने जोरदार प्रदर्शन करते हुए अपनी अपनी मांगे विश्वविद्यालय प्रबंधन के सामने रखी और भोपालपुरा थाने में मामला दर्ज करवाया।
बैठो, ठीक है।
और ये छात्र संघ के पदाधिकारी है,
कॉमर्स कॉलेज छात्र संघ अध्यक्ष।
आप भवानी शंकर बोरीवाल, कॉमर्स कॉलेज मतलब university college of commerce and management, ठीक है, उसके आप अध्यक्ष हैं और आप यूनिवर्सिटी के हैं।
हाँ वही और सर जी सर, और ये उपाध्यक्ष हैं कॉमर्स कॉलेज
दो, क्या नाम है? स्टूडेंट्स है ना?
ये वीसी वीसी साहब को देना है।
हाँ, वीसी साहब को देना चाहिए उनको देना, वो अभी निकल गए ना, तो हमने फोन पे टाइम वाइम ले नहीं पाए।
वो है नहीं सर, इसलिए आपको नहीं नहीं
हाँ? मयूर ध्वज, आप जो है वो जितनी जगह उतने बैठ जाओ और बाकी लड़कियों को पहले बैठने दो, सीनियर्स को पहले बैठने दो।
बड़े।
हाँ सर, ऐसा ट्रेडिशन है। मैंने कहा आपको किसने अलाउ किया? You should not have allowed. आप इस तरह की केक कटिंग वगैरह आप प्रेमिसेस में अलाउ ही मत करो। सिर्फ ऑफिशियल फंक्शन के अलावा जब तक यूनिवर्सिटी फंक्शन करने की परमिशन नहीं दे।
श्रीमाली साहब भी हैं तो वो यूजीसी नॉर्म्स भी नहीं देते हैं, इंडियन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी किसी को थप्पड़ मारने के लिए देता है। अगर आपको ऐसा कुछ था तो आप सीधे सीधे आप वो कर दो ना सर।
ऐसा है, ऐसा है कि things will be properly moved, your complaint will be moved to V C साहब and then.
और यहाँ रुकेंगे एक ब्रेक के लिए, आप देखते रहिए udaipur news.
नए रिश्तों की मुस्कुराहट हम बखूबी समझते हैं। भरोसे के हर इम्तिहान में हम खरे उतरते हैं। जिंदगी की शाम होने से पहले यहाँ खुशियों के चिराग जलते हैं। खुशनुमा माहौल में यहाँ दिल के इरादे झलकते हैं। अनकहे जज्बातों को भी हम खूब समझते हैं। We at Geetanjali Hospital serve to see the smile on your face, world-class infrastructure and all the specialities covering from common cold to cancer, accident, maternity, cardiology, and compassionate doctors with holistic patient care.
Geetanjali Hospital, health is health.
हमारे यहाँ पर की पानी की motor, borewell motor, water pump, waterproof motor एवं पंप, सभी साइज एवं सभी तरह की मोटरें उपलब्ध हैं।
Texmo brand
संपर्क महादेव एंटरप्राइजेस, मेवाड़ मोटर की गली, Arman complex, Udayapur, Udaipur. Call at zero two nine four two four one four two five six और nine four one four one triple two one.
Biggest multi-brand store of Udaipur, Raja Saheb X L. Ladies, gents and kids, all garments.
four one one Bhopalpura, opposite Gattani Hospital, Udaipur. Call at zero two nine four two four one one zero six six.
Royal Motors लगातार तीस वर्षों से आपकी सेवा में। हीरो मोटर्स कॉर्प का सबसे बड़ा एवं अत्याधुनिक शोरूम एवं वर्कशॉप, जहां आपको मिलेंगी विश्व स्तरीय सर्विस एवं जनरल पार्क की सुविधा। हीरो मोटर्स कॉर्प के सभी मॉडल उपलब्ध। बुकिंग का लाभ उठाएं। Royal Motors company सत्तावन Panchavati Udaipur. Phone two four two six eight three eight. Royal Hyundai लगातार सात वर्षों से आपकी सेवा में। हुंडई के सभी मॉडल उपलब्ध। बुकिंग का लाभ उठाएं। आइए अपनी पसंद का मॉडल ले जाइए। एक्सचेंज व फाइनेंस सुविधा उपलब्ध। अधिकृत विक्रेता Royal Hyundai fifteen A Transport Nagar, Govardhan Vilas bypass के नजदीक Udaipur. Phone two six four zero four five two.
Manama Motors लगातार चौबीस वर्षों से आपकी सेवा में। शहर के मध्य हीरो मोटोकॉर्प का सबसे भव्य एवं विस्तृत शोरूम व वर्कशॉप, जहां आपको मिलेगी अपने हीरो पर विश्व स्तरीय सर्विस एवं जनरल पार्ट की सुविधा। हीरो मोटोकॉर्प के सभी मॉडल सभी रंगों में उपलब्ध। सर्व सुविधायुक्त वर्कशॉप एवं शोरूम हुसैन मुस्तफा की देखरेख में। बुकिंग का लाभ उठाएं। मनामा मोटर्स बी एन कॉलेज के सामने, उदयपुर।
राजस्थान में कंपटीशन एग्जाम्स को क्रैक कराने वाले उदयपुर संभाग के सबसे बेहतरीन संस्थान जी के एस अकेडमी की स्थापना पूजनीय माता श्री श्रीमती गुलाब कुंवर जी की पुण्य स्मृति में नवंबर दो हज़ार तेरह में की गई। सर्वश्रेष्ठ फैकल्टी मेंबर्स के अनोखे टीचिंग मेथड ने इसे राजस्थान के स्टूडेंट्स की पहली पसंद बना दिया। सेकेंड ग्रेड शिक्षक, थर्ड ग्रेड शिक्षक, R A S, S I, constable, ग्राम सेवक, L D C, bank P O, S S C आदि प्रतियोगी परीक्षाओं की ट्रिक्स के आधार पर कोचिंग करवाई जाती है। शानदार वाईफाई कैंपस में स्टूडेंट्स के टेस्ट ओ एम आर के माध्यम से लिए जाते हैं। साथ ही यहां पर ज्ञान के खजाने के रूप में लाइब्रेरी भी उपलब्ध है। स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए यहां पर विशेष क्लासें चलाई जाती हैं। जी के एस अकेडमी, स्वागत वाटिका के सामने, सेक्टर चार, udaipur. Call double seven double three double zero nine triple four, eight five zero four zero six eight one double two.
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। उदयपुर में गुरुवार को अनुसूचित जाति प्रदेश कार्य समिति की दो दिवसीय बैठक शुरू हुई। इस बैठक के उद्घाटन सत्र में केंद्र सरकार के खाद्य आपूर्ति राज्य मंत्री सी आर चौधरी शामिल हुए। बैठक में अनुसूचित जाति प्रदेश की राज्य स्तरीय कार्यकारिणी के सभी पदाधिकारी मौजूद रहे। सातों संभाग के पदाधिकारी बैठक में शामिल होने के लिए उदयपुर पहुंचे और केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं पर चर्चा की। बैठक में दो दिनों तक अनुसूचित जाति के पदाधिकारी सरकारी योजनाओं के क्रियान्वयन पर चर्चा करेंगे। दरअसल आदिवासी अंचल में रहने वाले लोगों के लिए योजनाएं तो बहुत संचालित हो रही हैं, लेकिन उनका सीधा लाभ जरूरतमंद तक नहीं पहुंच पा रहा है। ऐसे में केंद्रीय मंत्री सी आर चौधरी ने साफ किया कि बैठक के दौरान सरकारी योजनाओं का लाभ अनुसूचित जाति के लोगों तक ज्यादा से ज्यादा कैसे पहुंचे, इस पर चर्चा की जाएगी।
कर रहे हैं। एक बहुत बड़ा सौंदर्य जिस उदयपुर का है, यहाँ पर यहाँ की सोमनाथ अमजा जो उनके निर्देश पर जिन्होंने हमारे संघर्ष में आगे बढ़ करके भाग लिया है, शहर की मातृशक्ति ने भी हमको पूरा योगदान इस कार्य समिति में दिया, उनको भी मैं बहुत बहुत बधाई। राजस्थान में जो पिचासी लाख जो मेंबर बने सदस्य, इस मोर्चे ने बहुत ताकत लगाई, जिले जिले में जाकर।
है जिसमें आदिवासी और जनजाति लोगों के लिए जितनी स्कीम्स भारत सरकार, राजस्थान सरकार की है, उन पे दो दिन बैठ के मंथन करेंगे और आगे इन योजनाओं में कोई सुधार या इनके कोई नए सुझाव उनको ये एकत्रित करेंगे, संकलित करेंगे और फिर उसको भारत सरकार, राजस्थान सरकार को मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री जी तक पहुंचाएंगे ताकि कोई वास्तव में अच्छा सुझाव हो जिसके कारण आदिवासी और जनजाति लोगों को फायदा हो सकता हो, वो स्कीम निश्चित रूप से उसको लागू कर, करवाने की कोशिश करेंगे।
राष्ट्रीय ब्राह्मण युवजन महासभा और हिंदू सनातन मंच के सांझे में गौ रक्षा संकल्प समागम का आयोजन किया जा रहा है। इस समागम के चलते हुए हजारों गौरक्षक दो अक्टूबर को टाउन हॉल परिसर में इकट्ठा होंगे।
गोरक्षक यहां पर इकट्ठा होने के बाद टाउन हॉल परिसर से रवाना होकर विभिन्न मार्गों से होते हुए जिला कलेक्ट्रेट पर पहुंचेंगे। गोरक्षा संकल्प समागम को लेकर राष्ट्रीय संगठन मंत्री चंद्रशेखर जोशी ने बताया कि गोवंश को बचाने के लिए गोरक्षकों को आगे आना होगा और इसके लिए प्रयास शुरू हो चुका है। केंद्र सरकार और राज्य सरकार को गोवंश को बचाने के लिए कठोर नीति बनाए, इसके लिए इस समागम के माध्यम से हजारों युवा एक साथ सरकार के सामने मांग उठाएंगे। उन्होंने यह भी कहा कि गोरक्षा को बचाने के लिए अब हर युवा को आगे आना चाहिए, जिससे गौ माता के प्रति सभी के मन में अच्छे भाव उत्पन्न हो सके।
यहाँ पे पला रहे हैं। आज इतना बड़ा आयोजन कई पॉलिटिकल पार्टियां करती हैं, यहाँ सिर्फ और सिर्फ समर्पित गौ भक्त, कोई नौकरी पे नहीं गया छह दिनों से। दो अक्टूबर को राष्ट्रीय ब्राह्मण युवजन सभा और हिंदू सनातन मंच के संयुक्त तत्वाधान में विशाल गौरक्षा संकल्प समागम का आयोजन किया जा रहा है उदयपुर में, जिसमें संपूर्ण राजस्थान से उदयपुर संभाग से करीब साढ़े चार हजार गौ भक्तों को संकल्प के लिए हमने आमंत्रित किया है। आ, विगत एक माह से इसकी तैयारी चल रही है। इसमें राष्ट्रीय मुस्लिम मंच के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो हैं हमारे मुख्य मार्गदर्शनकर्ता और मुख्य वक्ता रहेंगे मोहम्मद फैज़ खान जी के बारे में एक संक्षिप्त परिचय मैं बता देना चाहूँगा कि आपने पाँच सौ से अधिक व्याख्यान संपूर्ण भारतवर्ष में प्रवास कर आयोजित किए हैं गौरक्षा के संरक्षण और संवर्धन के लिए। इस संकल्प समागम का एक जो हमारा उद्देश्य है वह यही है कि आज के जो परिस्थितियां हैं उन परिस्थितियों में संवैधानिक रूप से भी, हमारी श्रद्धा के रूप में भी, हमारी आस्था के रूप में भी गौ वंश को माता कहा गया है। फिर भी गोवध जो हो रहा है या गौ माता की जो दशा और दिशा जो है, जो दशा है वो इतनी है क्यों है, इतनी पीड़ा क्यों है, उस पीड़ा को कम कैसे किया जाए, गौ संरक्षण और संवर्धन के मामले में जनता के क्या प्रयास हों, जनता का इसमें और अधिक से अधिक क्या सहभागिता हो। जो गौवंश है वो घरों से ही बाहर नहीं निकला है, हमारे दिलों से भी बाहर निकला है। उस हृदय में पुनः गौ माता कैसे स्थान पाए उस उसको लेकर और विभिन्न राष्ट्रवादी विचारधाराओं को लेकर और वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जो नीतियाँ हैं, सरकारों की जो नीतियाँ हैं और जो जनता का जो संदेश है उसको मुखरित करने के लिए ये गौरक्षा संकल्प समागम आयोजन किया जा रहा है, जिसमें हम आग्रह कर रहे हैं, राष्ट्रीय ब्राह्मण युवजन सभा और हिंदू सनातन मंच आग्रह कर रहा है कि अधिक से अधिक इसमें जनसभा जन सहभागिता हो और हम जो आ, प्रयास और जो संकल्प लेके चले हैं, वो स्वर जो लेके चले हैं वो स्वर मुखरित हो। अब जो राज सत्ताएँ हैं इस मामले को लेकर मौन न रहें, जो समाज है इस मामले को लेकर मौन न रहें और अपने स्वर को मुखर करें, अपनी भावनाओं को मुखर करें और एक संकल्प इस आयोजन के माध्यम से लेकर जाए और गौवंश की जो दशा है, गाय राष्ट्रीय माता पुनः घोषित हो, राष्ट्रीय माता का गावो विश्वस्य मात्रा जो कहा गया है वो विश्व माता पुनः उस पदवी को वो गाँव माता प्राप्त करे, इन प्रयासों को लेकर ये आयोजन किया जा रहा है। और इस आयोजन में मैं सभी उदयपुर के, संभाग के, राजस्थान के सभी गौ भक्तों से आग्रह करूंगा, सभी सनातन धर्मियों से आग्रह करूंगा, हर पंथ, हर विचारधारा, हर मंच के व्यक्ति से मैं आग्रह करूंगा कि वो अधिक से अधिक इस समागम में हमारे आए और संकल्प ले।
फूलमाली समाज उदयपुर द्वारा समाज की दो सौ सात महिलाओं का सामूहिक अणबोली उद्यापन कार्यक्रम का भव्य भव्य आयोजन सोफिट रोड स्थित नंद भवन में तीस सितंबर को शाम पाँच बजे से आयोजित किया जाएगा। नंद भवन प्रांगण में एक विशाल पांडाल बनाया जा रहा है, जिसमें दो सौ सात महिलाओं को विधिवत तरीके से एक साथ मंत्रोच्चार एवं हवन व पूजन द्वारा सामूहिक उद्यापन कराया जाएगा।
और हर उत्साही व्यक्ति भाग्य से कुछ ही जो शायद यह होगा और पैम्फलेट निकाल करके हमने सबको सूचित किया, उसको लेकर के काम शुरू करें तो व्यवस्था हो जाएगी। इस विचार को लेकर हमारे यहाँ उद्यापन के लिए दो सौ सात जोड़े इसमें भाग ले रहे हैं। भाग लेने वाले सभी जोड़े तीस तारीख को यहाँ उपलब्ध होंगे। उसके बाद यहाँ उद्यापन का कार्यक्रम होगा। दूसरे दिन प्रीति भोज का आयोजन होगा। प्रीति भोज में पूरी समाज के लगभग चार हज़ार व्यक्ति भाग लेंगे। हमारे यहाँ जो जोड़े भाग ले रहे हैं वो लगभग सभी क्षेत्र के हैं, जिसमें चित्तौड़, भीलवाड़ा, उदयपुर और राजसमंद क्षेत्र के हैं। इसमें बाहर के लोग कम मात्रा में हैं, लेकिन उदयपुर के अधिक व्यक्ति इसमें भाग ले रहे हैं। इसमें जो आयोजन किया जा रहा है इस वो देश की सुरक्षा की दृष्टि से भी बड़ा महत्वपूर्ण कि भारत पर आपत्ति के संकट मंडरा रहे हैं। ऐसी स्थिति में हम ये चाहते हैं कि हमारे देश की सुरक्षा हो। इसमें यह भी एक उद्देश्य है जिसे परिवार वाले इसमें भाग लेकर के और अपने परिवारजनों की सुरक्षा और देश की सुरक्षा का भार अपने ऊपर उठा करके इस व्रत का उद्यापन करना चाहते हैं।
और चलते चलते एक बार फिर से नजर डालते हैं अब तक की हेडलाइंस पर। नकली घी का गोदाम सीज, डेढ़ सौ किलो घी जब्त, देर रात मचा हड़कंप। भारत विरोधी नारे लगाने वाले कश्मीरी छात्रा के खिलाफ पुलिस कार्रवाई शुरू। कार्रवाई को लेकर छात्रों और गेस्ट फैकल्टी ने किया कॉलेज बंद। Udaipur news के इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। शहर की तमाम हलचल से आपको आगे भी रूबरू करवाते रहेंगे। फिलहाल इजाजत दीजिए कृतिका चौबीसा को और खबरों के लिए देखते रहिए udaipur news. नमस्कार।